दोस्तों अगर आप computer science की field में career बनाना चाहते हो और आपको CS की field की बारे में कम या zero knowledge है तो मैं आज आपको internet का सबसे ज्यादा popular और best course बताने जा रहा हूँ ये Harvard का CS50X course है जो worldwide माना हुआ है सबसे जरूरी बात इसको completely free of cost करने की method तो मैं बताऊंगा ही पर साथ में इसका certificate भी कैसे free में पासकते हो ये भी share कर दोगा हम आज इस course के बारे में details देखेंगे इससे आपको क्या फाइदा होगा free content and free certificate कैसे पाए सब कुछ step by step discuss करेंगे आप बस end तक बने रहना और इस top-notch course के बारे में सब कुछ ध्यान से सुनना end में एक बहुत काम का bonus source आपको दिया है जो आपके लिए काफी beneficial हो सकता है तो वो भी check out कर लेना so without any further delay let's get started with our video दोस्तों ये course इंटरनेट पर सबसे अच्छा और famous CS course माना जाता है 3.5 million से ज्यादा लोग आज तक enroll कर चुके हैं इसके लिए देविड जे मैलन हावर्ट की top faculty का हिस्सा है और सबसे बढ़िया बात ये है कि हर साल इस course को revise किया जाता है अपग्रेट किया जाता है दूसरे courses एक बार बन कर सालों तक इंटरनेट पर चलते हैं लेकिन इस course को हर साल better बनाया जाता है इस साल के अपग्रेड में दो नई lectures आट किये गए हैं एक new problem discuss किया गया है और एक new code editor भी है तो इस साल आया हुआ latest version और भी better है अगर आपको computer science की feel में जाना है तो ये course best है CS की basic understanding इस से better आपको कहीं नहीं मिलेगी इंटरनेट पर काफी research करके हमने धूना है पूरा process और course को closely देखा है और आपके लिए ये पूरा detailed वीडियो बनाया है इस course के बारे में Harvard जिसी universities के courses अगर आप उनकी website से या किसी और source से करते हैं तो काफी ज्यादे expensive पर जाता है क्योंकि इन universities की worldwide काफी reputation है और companies इनके brand name को बहुत importance देती है इन courses के लिए आपको high fees pay करने परती है मतलब आप मान के चलो कि ऐसे top courses के लिए 10-15,000 रुपए का खर्चा हो जाता है और obviously ये students और part-time job वाले लोगों के लिए affordable नहीं होता बट मैं आज आप से बहुत valuable information शेर कर रहा हूँ जहां आप Harvard की इस course को free में कर सकते हो with certificate दोस्तों life में सभी लोग successful होना चाहते हैं और हर हाल में होना ही चाहते हैं लेकिन सबसे पहला और बड़ा सवाल ये होता है कि success पाने के लिए किस बात को choose करें और कैसे अपने mind को सबसे अलग बनाए जो कि success के लिए सबसे important होता है तो इसके लिए मैं आपको suggest करूँगा कि आप Cuckoo FM पर The Code of the Extraordinary Mind ये book summary जरूर सुने सबसे अच्छी बात ये है कि ये हिंदी में available है इस book summary में आपको चुन-चुन के ऐसे तरीके example के साथ बताये जाएंगे जिससे आप खुद को पहचान सकते हैं अपने दिल और दिमाग दोनों की बात सुनके success के रास्ते पे आगे बढ़ने लगते हैं जहां से सफलता मिलने की उमीद ज्यादा हो जाती है Cuckoo FM एक बहुत बढ़िया audiobook learning platform है जहां आपको ऐसे ऐसे ठेरो सारी audiobooks मिलेंगे आप book summary, biographies, skills के बारे में सीख सकते हो वो भी अपने regional language में वैसे तू Cuckoo FM की normal कीमत सालाना 399 रुपए है बट अभी एक offer चल रहा है अगर आप SS50 coupon code यूज करते हैं तो आप लोगों में से first 200 लोगों को मिलेगा 50% discount और आपको मिलेगा पूरे साल भर का access मात्र 199 में येस साल भर का access just 199 में लिंक वीडियो के description में है check out जरूर करो अब अपने वीडियो के topic पे आते हैं पहले जान लेते हैं इस course के बारे में देखो ये एक beginner friendly course है introductory level का है तो आपको programming का कोई knowledge ना भी हो तो problem नहीं है इसमें आपको computer science और programming की field की काफी strong understanding बनाने में help मिलेगी आप programming related problems कैसे solve की जाएं इस field की community के साथ कैसे engage करें ये सब सीखने मिलेगा अगर बात करे course contents की तो बहुत सारा है आपके पास सीखने के लिए सारे जरूरी concepts आपको सिखाये जाएंगे जैसे data structures, algorithms, web development, abstraction और भी बहुत कुछ काफी सारी most trending programming language के साथ आप familiar हो पाऊगे जिसमें C, JavaScript, Python, HTML, SQL, etc. आते हैं और finally आप अपने खुद का एक programming project बनाऊगे और present करोगे सो ये overall एक value packed course है इस CS course को free में with certificate complete करना बहुत ही फायदे मंध होगा इस field के बारे में dynamic knowledge तो मिलेगा ही साथ ही आप LinkedIn पर certificate को डाल सकते हो और अपने resume में भी लगा सकते हो Harvard जैसी world की top university का course है ये आपके resume में इसका certificate काफी value बढ़ाएगा जैसा मैंने पहले बताया Harvard से के हुए course की value आपको हमेशा किसी भी job के समय बाकी applicants के comparison में एक edge provide करेगी सिंस ये course हर साल upgrade होता है आपको latest और industry relevant knowledge मिलेगा इसमें और Harvard की top faculty इस course के instructor है तो आप समझ ही सकते हो कि global level का knowledge आपको इस course से मिल रहा है मैं आपको free में completion और certificate की method बता रहा हूँ तो आपको कोई पैसे भी नहीं लग रहे इस course को करने के लिए तो चलो अब देखते हैं इसको कैसे free में करना है और certificate पाने के लिए क्या process follow करनी है देखो वैसे तो certificate पाने के एक दो तीन तरीके हैं हमारे पास मैं आपसे सब को शेर करूँगा और देखेंगे कि सबसे बेस तरीका कौन सा है हमारे पास यह course Harvard ने edX पर भी available कराया है यहां से आप इस course को कर तो पूरा सकते हो सारा content मिल जाएगा आपको बट यहां आपको certificate के लिए pay करना पड़ेगा आप देख सकते हो अगर आप edX पर इस course पर जाकर enroll बटन दबाते हो तो free और paid options मिल रहे हैं यहां अगर आपको certificate लेना है तो 11,860 रुपीज पे करना पड़ेगा और यह बहुत high amount है और इसलिए यह सबसे feasible option नहीं है अब देखते हैं दूसरा बेटर तरीका इसके लिए आपको जाना है Harvard OCW की website पर OCW is open course where यह Harvard का open online course का platform है इस पर आपको पूरा course content सेम मिलेगा सारे assignments भी सेम मिलेंगे अगर आप यहां से करोगे तो आपको free completion certificate मिल सकता है free certificate का process थोड़ा confusing लग सकता है तो चलो मैं आपको properly पूरा process दिखा देदा हूँ देखो यह Harvard OCW की website पर हमने CS50 introduction तो computer science course खोल लिया इसकी link description में मैंने डाल दी है आप यह left side में जब नीचे scroll करोगे तो week 0 से लेकर week 10 तक सारा content access कर सकते हो यह मैंने week 0 पर click किया पूरा वीडियो यहां आ गया है इसके नीचे देखो आप audio, notes, subtitles, transcript सब देख सकते हो सबसे नीचे problem set भी आपको दिख जाएगा इस पे click करके उस problem set को solve करने की पूरी steps और instructions आपको मिल जाएगे इन problem sets को solve करके 70% या उससे ज्यादा score करना है आपको इसी थरा आप week by week सब सीखते जाओ और problem sets को solve करते जाओ week 10 के end में देखो final project आएगा देखो यहां सब steps और ideas दिये हुए हैं इसको complete और submit करने के last में certificate कैसे generate होता है बताया है आपको steps follow करके दी हुई link पर submit करना है और कुछ देर बाद grade book चेक करना है उसकी link भी यहां दी है grade book load करने के बाद system चेक करेगा कि आपने course complete किया है या नहीं और उसके बाद आपका free completion certificate instantly generate हो जाएगा देखो इस course में problem sets, labs और final project में आप 70% या उससे ज्यादा score करते हो तो आप free completion certificate के लिए eligible हो तो आपको इस course को properly करना है दिये हुए assignments और final project को ठीक से complete करना है फिर आपको कुछ इस तरीके का एक completion certificate मिल जाएगा इसमें और edX के certificate में बस इतना difference है कि इसके लिए आपको ID verification का option नहीं मिलता लेकिन दोस्तों ये जो free completion certificate मिल रहा है वो काफी होगा आपके लिए ID verified certificate के लिए बहुत ज्यादा पैसे लगेंगे बट आप ये certificate लेते हो तो भी कोई फरक नहीं पड़ता आपके certificate की value कम नहीं होगी प्लस आपके final project और assignment से आपके पास अपने certificate को justify करने के लिए सारा knowledge और skills होगा ही final project भी आपके पास as a proof and added benefit रहेगा तो आपको same value मिलेगी with a free certificate और दोस्तों अब इस वीडियो का bonus point हमने ये एक article create किया है especially अपने YouTube family के लिए इसमें Harvard की programming and coding related जितने भी course है हमने सब कुछ mention किया हुआ है उन courses की बारे में सारी information, tips and tricks आपको देखने मिलेगी इस article में तो आप FC Fact का ये वाला article देख सकते हो Harvard के कई और best course की बारे में जानने के लिए इसकी link भी आपको description box में मिल जाएगी तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने Harvard के most popular CS course की बारे में discuss किया और उसको free में करके free certificate पाने की method भी share की I hope आपको useful information मिली हो इस वीडियो में Skills here telegram channel join करके आप और ऐसे courses के बारे में updated रह सकते हो अपने questions या new video के लिए suggestions आप मुझसे comments में ज़रूर share करना अपने friends से इस video को share करो और likes and comments से इस informative video को और लोगों तक पहुँचाने में help कर सकते हो और हाँ description में दिये हुए link से कुकू FM को download कर लो और अपने health, wealth, career को improve करने के लिए daily कुछ नया सीखो Use करो SS50 coupon code क्योंकि इससे मिलेगा first 200 लोगों को पूरे 1 साल का access मातर 199 में रोज 1 रुपे से भी कम मिलते हैं next video में, bye bye and thanks for watching